हेलो फ्रेंड्स और स्वागत है आपका हमारे चैनल पर तो आज हम बात करते हैं कि आप हेल्थी एंड व्यूटिफुल रहने के लिए क्या खा सकते हैं और आपको क्या खाना चाहिए नमबर एक की बात करें तो दूद दूद से हटिया मजबूत होती हैं दूद में कैलशियम की मातरा अधिक होती है जिससे सरी को एनरजी मज़ती है और बोडी भी रिफ्रेश हो जाती है सेकंड तर्वूज, तर्वूज में भरपूर मातरा में पानी पाया जाता है और बिटामिन A का अच्छा स्तरोत माना जाता है जो आपकी आँखों के लिए और दिल के लिए अच्छा होता है लीची से आपकी तवच्छा खुबसूरत और सरी स्वस्त होता है लीची में कारो हाइडरेट्स, बिटामिन, सी और अन्य मिनरल्स पाते हैं इस्ट्रोवेरी खाने से रंग निखरता है इसमें बिटामिन सी मौजूत होता है और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है चीया शीड्स में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है यह तचा के लिए लावधायक होता है और मैमोरी पाबर को मजबूत बनाता है शहेते जितना खांसी और जो काम में फायदा करता है उतना ही सरीर के लिए लावधायक होता है इससे सरीर की रंगत निकरती है मक्खन यू तो इसका उप्योग आप डेली ही करते हैं पर उन्तो इसके फायदे अनिक है इससे बोडी को भरपूर मात्रा में कर्भो हाइड और एनर्जी मिलती है टोमेटो टमाटर खाने से पाचन शक्ती पेट से सम्मंदित अनिक समस्यां दूर होती है टमाटर में बिटामिन और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि शरीर के लिए अतियंत महत्पूर पधात है नीवू पानी नियमित रूप से शरीर के विश्याक्त पधातों को बाहर निकालने में सहायक है बॉडी को रिफ्रेश कर देता है जो इम्मूनोटी बूष्ट करता है नीवू में बिटामिन C जैसे स्त्रोथ होते हैं इसके अलावा आप संत्रे का भी प्रयोग कर सकते हैं इसमें भी बिटामिन C होती है गन्ये का रस जरूर पीजिए गन्ये में बिटामिन और फाइवर दोनों ही बहुत लावता दायक स्त्रोथ होते हैं गन्ये का सेवन बहुत जरूरी होता है तो वीडियो बहुत इंपॉर्टन्थ है इसलिए इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर की चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूलना